बुद्ध की प्रेरणादायक कहानी बहुत समय पहले की बात है, जब बोधि वृक्ष के नीचे भगवान बुद्ध का ज्ञान प्राप्त हुआ था। एक बार वे एक छोटे से गांव में पहुंचे। गांव के लोग उनकी उपासना और उपदेश सुनने के लिए उत्सुक थे। गांव में एक व्यक्ति था जिसका नाम था गोपाल। गोपाल बहुत ही स्वार्थी और लालची था। उसे सिर्फ अपने लाभ की चिंता थी। वह हमेशा दूसरों को धोखा देने एवं अपने लिए सुविधाएं जुटाने में लगा रहता था। जब बुद्ध गांव में आए तो गोपाल को लगा कि अब उसे भी कुछ फायदा उठाना चाहिए। उसने सोचा, अगर मैं बुद्ध के पास जाऊं और उनसे धन एवं भाग्य की प्रार्थना करूं, तो मुझे कुछ लाभ मिल सकता है। गोपाल ने बुद्ध के पास जाकर कहा, हे महान भगवान, मैं आपका शिष्य बनना चाहता हूँ। कृपया मुझे समृद्धि और धन का आशीर्वाद दीजिए। बुद्ध ने मुस्कराते हुए कहा, गोपाल, धन और समृद्धि में केवल बाहरी वस्तुएं होती हैं, लेकिन सच्ची समृद्धि तो मन की शांति में निहित होती है। अगर तुम सच्चे सुख की तलाश कर रहे हो तो तुम्हें अपने स्वार्थ को छोड़ना होगा और दूसरों की भलाई में ध्यान लगाना होगा। गोपाल ने मन में सोचा, ये तो एक साधारण बात है, मुझे तो बस धन चाहिए। बुद्ध ने गोपाल को सलाह दी कि वह गांव के गरीबों की मदद करे। शुरू में गोपाल ने इसका मजाक उड़ाया, लेकिन धीरे-धीरे उसका मन बदलने लगा। उसने देखा कि जब भी वह गरीबों की मदद करता, उसे एक अनजानी खुशी मिलती थी। एक दिन गांव में सूखा पड़ गया और सभी लोग परेशान हो गए। गोपाल ने सोचा, अगर मैं इस मौके पर दूसरों की मदद करूंगा तो मुझे उनका प्यार और सम्मान मिलेगा। उसने अपने पास मौजूद दान किया और गांव वालों के साथ मिलकर एक तालाब खोदने का फैसला किया। सभी गांव वाले मिलकर काम करने लगे। गोपाल ने उनके साथ मिलकर दिनरात मेहनत की। तालाब खोदने के बाद वर्षा आई और तालाब भर गया। गांव के सभी लोग बहुत खुश थे। गोपाल को भी उनकी खुशी में एक अद्भुत संतोष मिला। उसी दिन बुद्ध ने गोपाल से कहा, अब तुम समझ चुके हो कि सच्चा धन क्या है। यह तुम्हारी खुशियां और दूसरों की भलाई में है, न कि केवल स्वार्थ में। गोपाल ने उनके शब्दों को अपनाया और आगे से उसने अपने जीवन को सेवा और प्रेम के मार्ग पर चलाने का निर्णय किया। इस तरह गोपाल ने न केवल अपनी सोच में बदलाव किया, बल्कि उसने गांव के लोगों के दिलों में भी अपनी जगह बना ली।
बुद्ध की शिक्षाएं उसे सच्ची खुशी की ओर ले गईं और वह एक आदर्श व्यक्ति बन गया। कहानी का सार यही है कि सच्चा सुख और समृद्धि कभी स्वार्थ में नहीं, बल्कि दूसरों की भलाई में है। बुद्ध की शिक्षाएं आज भी हमें सिखाती हैं कि सेवा और प्रेम से हम अपने जीवन को सार्थक बना सकते हैं।
अगर आपको मेरी Video अच्छी लगे तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अगली Video में।